परमेश्वर के बड़े नाम की महिमा हो। फिर से एक बार और प्रभात मनन में सुबह से सुबह आने के लिए परमेश्वर ने एक अवसर दिया है। परमेश्वर का पवित्र नाम से सबको जय मसीह की। पिछले 150 एपिसोड में उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय से लेकर 31 अध्याय तक मनन करने के लिए परमेश्वर ने हमारे जीवन में अवसर दिया है, इसलिए परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। परमेश्वर का इच्छा हो तो आज से हम बत्तीस अध्याय से कुछ बातें मनन करें। ये हम हमारा हमारे जीवन में परमेश्वर देने वाला एक एक बातों हम मनन करके जा रहा है। आइए हम उत्पत्ति की किताब बत्तीस अध्याय उसका पहला पद पढ़े। याकूब ने भी अपना मार्ग लिया और परमेश्वर के दूत उसे आ मिले। देख इधर हम देख सकता है कि बत्तीस अध्याय में एसाव से मिलने की तैयारी चल रहा है। वो अपना प्रदेश में पहुंचने वाला है। अभी जिसको धोखा दे के चले गया है वो व्यक्ति से, वो भाई से मिलने के लिए तैयारी है। जब हम देख सकता है कि याकूब ने भी अपना मार्ग लिया, याकूब अपना मार्ग लिया। उधर हम देख सकता है कि लाबान से वो दूर हो गया है। याकूब लाबान से अलग होकर या अलग अभी लाबान की रास्ते में नहीं चल रहा है। अभी किसके रास्ते में चल रहा है? पद्दनराम में वो लाबान के घर पे था जब परमेश्वर ने उनसे बात किया है, तुम बेतेल की ओर जाओ। वो बेतेल की रास्ता परमेश्वर ने उसको दिखाया है। परमेश्वर ने दिखाया हुआ रास्ते से चलने वाला बहुत भाग्यशाली लोग होता है। परमेश्वर का ताकत देख सकता है, परमेश्वर का संरक्षण को देख सकता है, परमेश्वर का देखभाल को देख सकता है, परमेश्वर का हाथ को देख सकता है। यही परमेश्वर का रास्ता है। भजन 118 में हम देख सकता है कि परमेश्वर का रास्ता वो पूर्ण है, पूर्ण है, परिपूर्ण है, उसी में कोई गमी घटी नहीं है। जो कोई परमेश्वर का दिखा हुआ रास्ते से चलता है उसी के जीवन में कोई गमी गड्ढी नहीं है। वो परमेश्वर का हाथ में सुरक्षित है। परमेश्वर का रास्ते में हमको चलना है। ये परमेश्वर हमसे चाल-, चाहता है। परमेश्वर के रास्ते से चलते फिरते हम सियोन की ओर जाने वाला लोग है। जब परमेश्वर दिखा हुआ रास्ते की ओर जाता है, वो व्यक्ति अनुग्रह की ओर, सियोन की ओर, कनान की ओर पहुंचेगा। कितना एक बहुत बड़ी बात है। परिपूर्ण रास्ता में परमेश्वर हमको दिखाता है, आशीष की रास्ता है वो। परंतु शलोमोन लिखता है कि कई लोगों को रास्ता स्टार्टिंग में, उसी का शुरुआत में बहुत अच्छा लगता है, मीठा लगता है, परंतु उसका आखिरी में नाश है, नरक ही अनुभव है, हैं, बहुत, अ, आफत उनके उसमें फंसा हुआ है, बहुत सारा गड़बड़ियां उसी रास्ते के आखिरी में है। परंतु जो कोई परमेश्वर ने दिखाया हुआ रास्ते से चलता है उसी का जीवन में बहुत सारा आशीष मिलता है। अब्राहम के जीवन में भी वही हमने देखा है, उसको दिखाया हुआ रास्ते की ओर वो चल गया। याकूब की इधर अभी हम देख सकता है कि परमेश्वर की रास्ते की ओर वो चल रहा है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे जीवन में भी आशीष पाने के लिए, अनुग्रह पाने के लिए, स्वर्ग पहुंचने के लिए हमको भी क्या करना है? परमेश्वर का रास्ते से हमको चलना है, परमेश्वर के रास्ते से हम चलना है। उधर हम देख सकते हैं कि जो कोई परमेश्वर के रास्ते से चलता है उसको क्या है, आ, परमेश्वर के दूत उससे आ मिले। देख कितना एक बहुत बड़ी बात है, स्वर्गदूत उसके पास आ मिलता है। कितना, कितना एक बहुत बड़ी बात है। याकूब अपने अकेले अपने परिवार के साथ चलने लग गया है, परंतु जब उधर हम देख सकता है कि परमेश्वर का स्वर्गदूत को परमेश्वर ने उसी रास्ते में भेजा। क्यों? याकूब को संभालने के लिए। याकूब को कोई तकलीफ, कोई परेशानी उसी के रास्ते में ना आने, क्योंकि वो परमेश्वर का रास्ता है। इसलिए आ-, आगे बढ़ने के लिए परमेश्वर ने स्वर्गदूत को भी, आ, देता है। प्रिय भाइयों बहनों, कितना एक बहुत बड़ी बात है। हम, <clears throat> हम भी परमेश्वर के रास्ते से चलने के लिए, पूर्णता के रास्ते से चलने के लिए, आशीष के रास्ते में हम चलेंगे तो बिल्कुल परमेश्वर का अनुग्रह, परमेश्वर का अनुग्रह, परमेश्वर का देखभाल हमारे ऊपर मिल जाता है। कितना एक बहुत बड़ी बात इधर हम देख सकता है। वचन इक्यानवे के उसका <clears throat> ग्यारहवें पद में ऐसा लिखा है, क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित्त आज्ञा देगा कि जहां कहीं तू जाए वो तेरी रक्षा करे। जहां कहीं तू जाए, परमेश्वर ने <clears throat> बता हुआ, परमेश्वर ने दिखाया हुआ रास्ते के हिसाब से कोई चलता है, उसी को संभालने के लिए, उसको देखभाल करने के लिए हम देख सकता है कि परमेश्वर का हाथ, परमेश्वर का स्वर्गदूत उसी के साथ है। वे तेरी रक्षा करेगा, वो स्वर्गदूत आके तुम्हारी रक्षा करेगा। कितना एक बहुत बड़ी बात इधर हम देख सकता है कि याकूब को भी ऐसी रक्षा करने के लिए, ईसा से मिलने के लिए जा रहा है, उसी को रक्षा करने के लिए परमेश्वर ने पहले से उसके लिए तैयारी करके रखा हुआ है। कितना एक बहुत बड़ी बात है। जब हम इब्रानियों की किताब पहला अध्याय उसका तेरह और चौदह पद में हम पढ़ने के टाइम उधर हम देख सकता है कि स्वर्गदूतों के बारे में लिखा हुआ है। वो स्वर्गदूत हमारा सेवा करने वाला आत्मा है, हमारा सेवा करने वाला आत्मा है, हमारे साथ रहने वाला, हमको सेवा करने के लिए परमेश्वर ने परमेश्वर का आत्मा को हमारे जीवन में दिया हुआ है। हम जानता है कि पुराना नियम में बहुत सारा लोगों को, नया नियम में भी परमेश्वर ने कैसे उनका तकलीफ और परेशानी से स्वर्गदूत को भेजकर संभाला है। एलीशा हम देख सकता है कि उसी का चेला बोल रहा है अपना घर के सामने बहुत सारा एक बड़ा शत्रु है, परंतु उधर भी उसको संभालने के लिए परमेश्वर का आत्मा को परमेश्वर ने उधर भेजा है। प्रिय भाइयों बहनों, परमेश्वर हमको सहायता करे। परमेश्वर की रास्ता से, परमेश्वर की इच्छा के अनुसार, परमेश्वर दिखा हुआ रास्ते के ऊपर चलते हुए परमेश्वर का संरक्षण, स्वर्गदूतों का संरक्षण पाते हुए हमारा मसीही जीवन अच्छी से चलने के लिए परमेश्वर ने इस वचन के द्वारा हमको मदद करे, उसके बड़े नाम की महिमा हो।